भगवान भोलेनाथ दुल्हा बन के हिमाचल के घर आए तो उनके रूप को देखकर हिमाचल की स्त्री मैना बहुत दुखी हो गई, व्याकुल हो गई। मैना अपनी कन्या के स्नेह को याद करके विलाप करती, रोती और कहती थी कि नारद कर मैं काह बिगारा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अब बनु मोर जिन बसत उजारा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अस उपदेशु उमहि जिन दिन्हा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अबौरे बरही लागी तपु किन्हा, जय सिया राम जय जय हनुमान। मैंने नारद का क्या बिगाड़ा था जिन्होंने मेरा बसता हुआ घर उजाड़ दिया और जिन्होंने पार्वती को ऐसा उपदेश दिया कि जिससे उसने बाबले बर के लिए तप किया। असाचे न के मोहन माया, जय सिया राम जय जय हनुमान। औदासीन धनु धाम न जाया, जय सिया राम जय जय हनुमान। अपर घर घालक लाजन भीरा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अबाझ की जान प्रसब कै पीरा, जय सिया राम जय जय हनुमान। सचमुच उनके न किसी का मोह है, न माया, न उनके धन है, न घर है और न स्त्री ही है। वे सबसे उदासीन है, इसी से वे दूसरे का घर उजारने वाले हैं। उन्हें न किसी की लाज है, न डर है। भला बांझ स्त्री प्रसव की पीड़ा को क्या जाने। अजननी विकल अबिलो की भवानी, अब बोली जुत विवेक मृदुबानी। अस विचार सोचा ही मति माता, जय सिया राम जय जय हनुमान। सोन टरई जो रचई विधाता, जय सिया राम जय जय हनुमान।
माता को विकल देखकर पार्वती जी विवेक युक्त कोमल वाणी बोली कि हे माता, जो विधाता रच देते हैं वह टलता नहीं, ऐसा विचार कर तुम सोच मत करो। करम लिखा अजौ बाउर नाही, अतो कत दोष लगाइए काहू। तुम सन मिटही कि विधि के अंका, जय सिया राम जय जय हनुमान। अमातु व्यर्थ जनि लेहु कलंका, जय सिया राम जय जय हनुमान। जो मेरे भाग्य में बावला ही पति लिखा है तो किसी को क्यों दोष लगाया जाए। हे माता, क्या विधाता के अंक तुमसे मिट सकते हैं? वृथा कलंक का टीका मत लो। जनि लेहु मातु कलंक करुणा परिहरु अवसर नहीं। दुख सुख जो लिखा लीला हमरे, जा बजह पाउब तही। सुनी उमा बचन विनीत कोमल सकल अबला सोचही। बहु भांति विधि लगाई दूषण नैन बारी विमोचही। हे माता, कलंक मत लो, रोना छोड़ो, यह अवसर विषाद करने का नहीं है। मेरे भाग्य में जो दुख सुख लिखा है उसे मैं जहां जाऊंगी वहीं पाऊंगी। पार्वती जी के ऐसे विनय भरे कोमल वचन सुनकर सारी स्त्रियां सोच करने लगी और भांति भांति से विधाता को दोष देकर आंखों से आंसू बहाने लगी। तो बोलिए जय सिया राम, सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय। हर हर महादेव, जय शिव शंभो।